नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूँ पारुल त्यागी। एक नजर डालेंगे पांच मिनट में पच्चीस खबरों पर। मुंबई स्थित एंटीलिया के बाहर से मिली स्कॉर्पियो के मालिक मनसुख हिरेन की संदिग्ध मौत के कई परतें खुलती जा रही हैं। मामले की जांच कर रही महाराष्ट्र एटीएस का मानना है कि हिरेन को बेहोश करने के लिए पहले क्लोरोफॉर्म का इस्तेमाल किया गया और फिर उसकी हत्या कर दी गई। एंटीलिया केस में स्कॉर्पियो कार से मिली धमकी भरी चिट्ठी का राज खुल गया है। एनआईए के सूत्रों के मुताबिक एंटीलिया के पास पार्क की गई स्कॉर्पियो कार में मिली चिट्ठी को खुद मुंबई पुलिस के निलंबित अधिकारी सचिन वाजे ने ही रखा था। एनआईए ने पूछताछ में ये वाजे ने कबूल किया है। पांच राज्यों में पहले चरण के लिए 27 मार्च को मतदान किया जाएगा। पश्चिम बंगाल और असम में पहले चरण का चुनाव प्रचार आज थम जाएगा। आज प्रचार का आखिरी दिन है और इसीलिए बीजेपी अपनी पूरी ताकत इसमें झोंकने के लिए लगी हुई है। बिहार के आरा जिले में बीती रात अपराधियों ने LJP नेता को गोली मारकर घायल कर दिया। घटना जिले के जगदीशपुर थाना क्षेत्र के इसाड़ी गांव की है। देश में हर दिन रिकॉर्ड तोड़ कोरोना केस दर्ज किए जा रहे हैं। पांच महीने बाद रिकॉर्ड पहली बार तिरपन हजार से ज्यादा कोरोना के केस सामने आए। चौबीस घंटे में तिरपन हजार चार सौ छिहत्तर नए कोरोना केस आए और दो सौ इक्यावन लोगों की जान चली गई। बढ़ते कोरोना संक्रमण के बीच सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। सरकार ने फिलहाल एस्ट्राजेनेका कोविशील्ड वैक्सीन के निर्यात पर पाबंदी लगाने का फैसला लिया है। ये पाबंदी अगले आदेश तक जारी रहेगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 26-27 मार्च को बांग्लादेश के दो दिवसीय दौरे पर रहेंगे। इस दौरान वो बांग्लादेश के पचासवें स्वतंत्रता दिवस और बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान की जन्म शती समारोह में शिरकत करेंगे। होली का त्योहार उनतीस मार्च को मनाया जाएगा, लेकिन धर्म की नगरी काशी में इसकी शुरुआत रंग भरी एकादशी से हो जाती है। काशीवासी अपने इष्ट भोले बाबा के साथ महाशमशान पर चिता भस्म के साथ खेलकर होली के पहले इस, इस पर्व की शुरुआत कर देते हैं। दिल्ली की सीमाओं पर तीनों कृषि कानून के विरोध में किसान संगठनों का आंदोलन जारी है। 26 मार्च को देशव्यापी बंद की तैयारी किसान संगठनों ने कर ली है। इस बंद में किसानों को व्यापारी संगठनों, ट्रेड, ट्रक, बस और रेलवे यूनियनों का भी समर्थन मिलेगा। दिल्ली पुलिस के साथ मुठभेड़ में दो इनामी बदमाश घायल हुए हैं। जानकारी के मुताबिक मुठभेड़ प्रगति मैदान के पास हुई। बताया जा रहा है कि एक बदमाश पर चार लाख और दूसरे पर दो लाख का इनाम घोषित था। उत्तर प्रदेश सरकार में संसदीय कार्य राज्य मंत्री आनंद स्वरूप शुक्ला ने एक बार फिर बुर्का को लेकर विवादित बयान दिया है। शुक्ला का कहना है कि जिस तरह से सरकार ने तीन तलाक को समाप्त किया है, उसी तरह बुर्का पर भी बैन लगाना चाहिए।
चुनाव से कुछ वक्त पहले ही बीजेपी में शामिल हुए अभिनेता मिथुन चक्रवर्ती प्रचार के मोर्चे पर जुट गए हैं। आज बंगाल के बांकुरा में मिथुन चक्रवर्ती ने रोड शो किया। सरकारी तेल कंपनियों की ओर से आज दूसरे दिन भी पेट्रोल और डीजल की कीमतों में कमी आई है। आज डीजल 20 और पेट्रोल 21 पैसे सस्ता हुआ है। इससे देश की आम जनता को जरूर राहत मिलेगी। आज सप्ताह के चौथे कारोबारी दिन शेयर बाजार लाल निशान पर खुला। इसके बाद बाजार के खुलते ही इसमें जोरदार गिरावट देखी गई। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का प्रमुख इंडेक्स सेंसेक्स तीन सौ छियासी दशमलव आठ नौ अंकों की गिरावट के साथ खुला। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने उत्तर प्रदेश में मास्क लगाने के नियम का अनुपालन नहीं किए जाने पर नाखुशी जाहिर की है। कोर्ट ने निर्देश दिया है कि एक जिम्मेदार पुलिस अधिकारी इस अदालत को सूचित करे कि 1 मार्च 2021 को पारित आदेश में दिए गए निर्देश को लागू करने के लिए कदम क्यों नहीं उठाए जा रहे हैं। बिहार विधानसभा में हुई घटना पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने चुप्पी तोड़ते हुए कहा, सदन में ऐसी घटना पहले कभी नहीं हुई। अध्यक्ष को बंधक बना लिया गया। उन्होंने कहा कि विधानसभा का क्षेत्र अध्यक्ष के अधिकार क्षेत्र में है। दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे पर 31 मार्च से वाहन दौड़ेंगे। दिल्ली से मेरठ का सफर अब 60 मिनट में तय होगा। सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के अध्यक्ष ओपी राजभर ने बीजेपी पर जमकर हमला बोला। कभी योगी सरकार में मंत्री रहे राजभर ने सत्ताधारी पार्टी बीजेपी पर अपनी भड़ास निकाली। राजभर ने बीजेपी को भारतीय झूठ पार्टी कहा। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में जम्मू कश्मीर की पूर्व मुख्यमंत्री और पीडीपी अध्यक्ष महबूबा मुफ्ती ईडी के सामने पेश होंगी। महबूबा की पेशी से पहले जम्मू कश्मीर के पूर्व उप मुख्यमंत्री कविंदर गुप्ता ने कहा कि ईडी को महबूबा के खिलाफ लगे सभी आरोपों को गंभीरता से जांच करनी चाहिए। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने अब आरएसएस को संघ परिवार मानने से इनकार कर दिया है। उन्होंने कहा कि वो अब आरएसएस को संघ परिवार नहीं कहेंगे। साथ ही राहुल ने आरोप लगाया है कि आरएसएस में महिलाओं और बुजुर्गों का सम्मान नहीं होता है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान ने कोरोना वैक्सीन की पहली डोज ले ली है। कल सलमान खान ने मुंबई के लीलावती अस्पताल में कोरोना वायरस की वैक्सीन का पहला डोज लिया। फिल्म निर्देशक संजय लीला भंसाली की फिल्म गंगूबाई काठियावाड़ी की मुसीबतों का समय बढ़ता जा रहा है। मुंबई की एक चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट ने एक इस फिल्म की लीड एक्ट्रेस आलिया भट्ट, निर्देशक संजय लीला भंसाली और दो उपन्यास लेखकों के नाम समन जारी किया है। टाइगर श्रॉफ और उनकी बहन कृष्णा श्रॉफ की एक फोटो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रही है। इस फोटो में कृष्णा ने टाइगर को अपने कंधों पर उठा रखा है। इंडियन आइडल 12 के मंच पर बॉलीवुड के दिवंगत एक्टर ऋषि कपूर को स्पेशल ट्रिब्यूट दिया जाएगा। इस एपिसोड में ऋषि कपूर की वाइफ नीतू कपूर भी शामिल होंगी। बॉलीवुड एक्ट्रेस कंगना रनौत की अपकमिंग फिल्म थलाइवी का ट्रेलर हाल ही में रिलीज हुआ है। ट्रेलर रिलीज हुआ तो साउथ के कई दिग्गज सितारों ने फिल्म में कंगना के लुक और उनके काम की तारीफ की है। 5 मिनट 25 खबरों में बस इतना ही, लेकिन देश दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए News World India.